हेलो एवरीवन, कैसे पहचानें शरीर में पानी की कमी है? और बेसिक सवाल ये है कि पानी की कमी से क्या किडनी हमारी डैमेज हो सकती है, क्या किडनी हमारी ख़राब हो सकती है, कैसे पहचानेंगे और कैसे हम इसे बचा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर हम पानी कम पीते हैं, पानी की शरीर के अंदर कमी होती है जिसे हम dehydration कहते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में किडनी हमारी डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब किडनी क्यों डैमेज हो जाती है और किडनी डैमेज होने से कैसे बचाएं? आपने देखा होगा जब भी हम पानी कम पीते हैं तो हमारे पेशाब का जो रंग होता है वो पीला होने लगता है, और अगर हम ज़्यादा पानी देर तक नहीं पिए तो ऐसी सिचुएशन में हमारे जो पेशाब का रंग है वो हल्का हल्का लाल सा होने लगता है, यानी कि रेड कलर का पेशाब यूरिन हमारा आने लगता है। तो ऐसी सिचुएशन में हमें पेशाब से रिलेटेड जो इन्फेक्शंस हैं, पेशाब में जलन है, पेशाब करते समय दर्द है, इस तरह की प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, जो कि काफ़ी सारे लंबे समय तक चल सकता है अगर इस पर हम ध्यान नहीं दें। तो सबसे पहले ये समझिएगा कि शरीर में पानी कितना होना चाहिए, कितना हमें पीना चाहिए, और अगर हम शरीर में पानी कम पीते हैं यानी कि dehydration होता है या ओवर dehydration होता है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या हो सकता है। तो सबसे पहले समझिएगा कि जब भी हम पानी पीते हैं तो हमें नॉर्मल पानी कितना पीना चाहिए। देखिए, सबसे पहले ये समझिए पानी पीने का तरीका क्या होना चाहिए। जब भी हम पानी पीते हैं तो हमें एक एक गिलास करके पानी पीना चाहिए, यानी सिप करके पानी पीना चाहिए। ये नहीं कि हमने एक लीटर एक बार में पी लिया, ये पानी आप पी रहे हैं लेकिन कोई मतलब का नहीं है। थोड़ा थोड़ा मात्रा में, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप इस पानी को, water को लीजिएगा, जिससे कि आपके शरीर में ये सही काम कर पाए। तो आपको याद रखना है कम से कम सात आठ गिलास आपको पानी डेली पीना है रूटीन में, बल्कि ज़्यादा कम से कम अगर आठ से दस गिलास हो जाते हैं तो ये बेस्ट है। और जो ज़्यादा मेहनत का काम करने वाले लोग हैं, जिनको पसीना ज़्यादा, स्वेटिंग ज़्यादा होती है, तो वो अपने पानी की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, जैसे पाँच छः लीटर के आसपास कर सकते हैं। अगर हम नॉर्मल व्यक्ति की बात करें, जैसे मैं अपनी बात करूं, तो मुझे अप्रॉक्स तीन चार लीटर में पानी हमें पूरे दिन में पी लेना चाहिए, जिससे कि हमारे शरीर का जो dehydration की प्रॉब्लम होने वाली है उससे हम बच सकें। तो एक गिलास पानी के अंदर अप्रॉक्स दो सौ ढाई सौ एम एल के आसपास पानी आता है। अगर हम चार गिलास पी रहे हैं दिन में, यानी कि हम पी रहे हैं एक लीटर पानी, और अगर हम आठ गिलास पी रहे हैं इसका मतलब हम पी रहे हैं दो लीटर पानी, और अगर हम बारह गिलास पी रहे हैं इसका मतलब हम पी रहे हैं तीन लीटर पानी। तो आपको याद रखना है, अगर दस बारह के आसपास आप पीते हैं तो ये बेस्ट है, लेकिन दस से कम तो होना ही नहीं चाहिए। इस बात को आप याद रखें। अगर आपको शरीर में पानी की कमी नहीं होने देना है तो कम से कम दस गिलास तो आप पीजिएगा। दस से कम पानी आप बिल्कुल मत पीजिएगा, दस गिलास ऑलरेडी आपको पीना ही है। अब बात करते हैं कि जो हम पेशाब करते हैं वो उसको कैसे नापा जाता है। जब भी हम पेशाब करने जाते हैं तो हमें सेंसेशन तब मिलता है जब ब्लैडर के अंदर 200 से 240, 250 के एमएल आसपास उसमें यूरिन इकट्ठा हो जाता है। तो जब भी 200 से लेकर के 250, 300 के बीच में हमारा पेशाब जो है इकट्ठा हो जाता है, यूरिन इकट्ठा हो जाता है, तो हमें सेंसेशन आता है कि भाई हमें पेशाब करना है, कि ये जो फ्लूइड है वो हमें बाहर निकालना है। अब अगर बात करें कि मान के चलिए आपने पानी कम पिया है, पेशाब ज़्यादा जा रहे हैं, तो उससे भी dehydration होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब किडनी क्यों ख़राब होगी इसे समझिएगा। जब भी हम पानी की मात्रा कम पिएंगे तो शरीर के अंदर जो पानी है हमारी बॉडी उसे यूज कर लेती है, यानी कि सेल्स के अंदर जो पानी है, जो इंट्रिंसिक फ्लूइड है, उसमें से हमारी बॉडी यूज करना स्टार्ट कर देती है। लेकिन जब उसकी भी एक लिमिट हो जाती है तो हमारे शरीर के जो ऊपरी साइन होते हैं वो हमें दिखाई देने लगते हैं, जैसे आंखों पर गड्ढे पड़ना, स्किन सूखी हो जाना, स्वेटिंग बिल्कुल भी नहीं होना, त्वचा रूखी रूखी हो जाना, स्किन पिंच जो है बहुत डिले हो जाना, ठीक है, प्यास बढ़ जाना, ठीक है, इस तरह के जो सिम्टम्स होते हैं वो हमें बढ़ जाते हैं, क्योंकि शरीर के अंदर जो है dehydration की प्रॉब्लम हो रही है, पानी की कमी होती जा रही है। अब इसकी वजह से किडनी कम जो डैमेज होना है वो स्टार्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि किडनी वही फिल्टर करेगी जो उसको मिलेगा, तो उसमें पानी है नहीं है बॉडी के अंदर, ओनली ब्लड ब्लड है, तो फिर उसमें से क्या होगा, थोड़े थोड़े धीरे धीरे जब ज़्यादा dehydration होने लगता है तो धीरे धीरे उसमें से क्या होता है, सेल्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे उसका कलर जो है यूरिन का, पेशाब का जो कलर है रेड होने लगता है। ऐसी सिचुएशन में आपको याद रखना होगा dehydration बिल्कुल भी नहीं होने देना है। तो किडनी ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा, किडनी को ज़्यादा वर्क करना पड़ता है क्योंकि उसके अंदर पानी की कमी है, सेल्स ज़्यादा है, जो कि खून जो होता है वो थोड़ा गाढ़ा होता है, ठीक है, तो उसको फिल्टर करने में भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम आती है, इसलिए किडनी भी डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।